आज के प्रेक्टिस सेट का क्वेश्चन आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, लेकिन शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि सभी लोग वीडियो को जब देखें तो ईयरफोन का या हेडफोन का यूज़ ज़रूर करें, जिससे कि आवाज़ आपके पास बिल्कुल क्लियर पहुँच सके। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं और वीडियो को पूरा देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं, समय भी कम है और सारे ये जितने भी क्वेश्चन हैं जो बार बार आपके सामने से होकर गुजरेंगे तो उतनी ही ज़्यादा आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी और वो क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, ज़रूर आप इसमें सक्सेस होंगे, सफल होंगे। पहला क्वेश्चन हमारे पास में, निम्नलिखित में से कौन सूचनाओं की प्रक्रिया के रूप में लेखांकन का अंतिम चरण है? ऑप्शन में दे रखा है, क्वेश्चन हमारा ये चल रहा है पहला, सूचनाओं का विश्लेषण एवं निर्वचन, सूचनाओं का संप्रेषण, लेखा पुस्तकों में आंकड़ों का अभिलेखन, वित्तीय विवरणों के रूप में सारांश की तैयारी। तो इसके अनुसार अगर हम देखें, सबसे लास्ट की यहाँ पर बात पूछी गई है, अंतिम चरण की बात पूछी गई है, तो अंतिम चरण जो होगा वो सूचनाओं का संप्रेषण होगा। ये क्योंकि इसकी पूरी एक प्रक्रिया है, वो पूरी प्रक्रिया क्या होती है कि सबसे पहले कोई लेन देन होता है और उस लेन देन को फिर यानी ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन के बाद में फिर जर्नल में एंट्री होती है, फिर उसकी कैश बुक वगैरह जो बनाई जाती है वो एक अलग चीज़ हो गई। लेकिन अकाउंटिंग में देखें तो हमारे पास में फिर लेजर आता है, फिर ट्रायल बैलेंस बनता है शेष निकाल करके, फिर trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट, ये पूरी प्रक्रिया होती है। जब ये काम हो जाता है इसके बाद फिर चलता है नियोजन, यानी लाभ का नियोजन चलता है, सूचनाओं का फिर विश्लेषण एवं निर्वचन चलता है और फिर चलता है सूचनाओं का संप्रेषण। जब सूचनाओं का संप्रेषण होता है इसके बाद किसी निश्चित निश्चित यानी उचित जो हमारा सबसे अच्छा निर्णय है वो निर्णय सबसे लास्ट में लिया जाता है। अब सबसे लास्ट जो होता है वो उचित निर्णय का है, लेकिन उचित निर्णय यहाँ नहीं, नहीं, नहीं दे रखा है, तो यहाँ जो हमारा सबसे क्लियर होगा वो होगा सूचनाओं का संप्रेषण। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, क्वेश्चन नंबर दो है कि निम्नलिखित में किस लेखांकन अवधारणा के अनुसार व्यापार का स्वामी भी अपनी पूंजी की सीमा तक लेनदार माना जाता है?
यानी जो भी कोई व्यापारी व्यापार में अपनी पूंजी लगा करके ही तो व्यापार को शुरू करता है, अगर वो वहाँ नहीं लगाता, कहीं और अपनी पूंजी को लगा देता जिससे उसको लाभ प्राप्त होता, तब वो जहाँ भी लगाता वहाँ लेनदार होता। इसलिए अपने ही व्यापार में भी अपनी पूंजी की सीमा तक ये लेनदार कहलाता। लेकिन वो किस अवधारणा के अनुसार? मुद्रा माप की अवधारणा, लागत अवधारणा या द्विपक्षीय अवधारणा या व्यावसायिक इकाई अवधारणा। तो राइट आंसर है व्यावसायिक इकाई अवधारणा, इसका डी राइट आंसर होगा, व्यावसायिक इकाई अवधारणा, यानी दोनों का अलग-अलग अस्तित्व होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में, तलपट के भीतर दिया गया वेतन दिखाया जाता है। तलपट जो ट्रायल बैलेंस है, ट्रायल बैलेंस के अंदर ही जो आइटम्स उसमें लिखे हुए हैं, जिनकी बाकियाँ दे रखी हैं, उसकी बात चल रही है कि उसके अंदर अगर लिखा हुआ है तब फिर इसको दिखाया जाएगा। कहाँ दिखाया जाएगा? व्यापार एवं आर्थिक चिट्ठे में, यानी ट्रेडिंग एंड बैलेंस शीट में, लाभ और हानि खाता एवं आर्थिक चिट्ठे में, यानी profit and loss account and balance sheet, या बैलेंस शीट के लायबिलिटीज साइड में, या फिर बैलेंस शीट के एसेट्स साइड में। तो यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर जो होगा वो होगा जब ये तल ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया गया है तब, तब ये आर्थिक चिट्ठे में यहाँ पर दिखाया जाएगा, आर्थिक चिट्ठे के दायित्व पक्ष में अदत्त वेतन है। अगर ये समय योजना में दिया गया होता तो फिर लाभ हानि खाते में भी इसको दिखाया जाता, संबंधित व्यय में जोड़ करके यानी वेतन में जोड़ दिया जाता और बैलेंस शीट में भी उसको दिखाया जाता, लेकिन ये तलपट के अंदर ट्रायल बैलेंस के अंदर ही दिया गया है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में, तलपट बनाने के लिए प्रायः विधि का प्रयोग किया जाता है। तलपट बनाने के लिए, अब तलपट बनाने के लिए जो विधियों का जो प्रयोग, प्रयोग किया जाता है, क्वेश्चन को देखें, तलपट बनाने के लिए प्रायः विधि का प्रयोग किया जाता है। तो <clears throat> योग विधि या शेष विधि, योग एवं शेष विधि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तलपट जब सीख रहे होते हैं तब तलपट, तब जो बात होती है, जब हम सीख रहे होते हैं ट्रायल बैलेंस को, तो योग विधि के द्वारा भी सिखाया जाता है, शेष विधि के भी द्वारा दिखाया जाता है। तो इस तरह से आंसर ये होना चाहिए हमारे पास में, योग एवं शेष दोनों के द्वारा। लेकिन जब सीख लिया जाता है, किसी कंपनी में घुस जाते हैं, किसी व्यापार में घुस जाते हैं और वर्क को शुरू करते हैं, तब उसमें योग विधि का कोई योगदान नहीं होता है, तब वहाँ बनाया जाता है शेष विधि। योग विधि तो सीखते समय सिर्फ इस बात के लिए बना लिया जाता है योग विधि से कि जब हम जो हमने जर्नल बनाया है उस जर्नल का जो टोटल आया है ट्रायल बैलेंस का टोटल भी उस जर्नल के ही बराबर आता है, इसलिए योग विधि सिखाई जाती है। लेकिन सही मायने में जो है वो राइट आंसर शेष विधि ही होगा। लेकिन अब ये क्वेश्चन या आयोग ने कई बार इस क्वेश्चन को कभी तो बी दे रखा, कभी शेष दिया है और एक आध बार योग एवं शेष दोनों दिया है। तो फिलहाल जो इसको हम माने ये क्वेश्चन कन्फ्यूजन का है, हालाँकि दोनों बातें सही हैं इसकी, लेकिन फिलहाल जो हमारे पास में ये शेष विधि, लेकिन ये भी गलत नहीं होगा, इसलिए कंफ्यूज है ये क्वेश्चन, क्योंकि दोनों भी हो, होते हैं, बनता बनाया जाता है। लेकिन मैंने बताया जब एक्चुअल में हम किसी कंपनी का वर्क करते हैं तब उसमें केवल शेष विधि ही का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन है तुलनात्मक चिट्ठे में, तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठे में दस हज़ार रुपये का प्रारंभिक व्यय घटकर पाँच सौ रुपये हो गया, इसे माना जाएगा। तो इसको जो माना जाएगा वो माना जाएगा परिचालन से लाभ में समायोजन, यानी राइट आंसर इसका सी होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास, तुलनात्मक आर्थिक चिट्ठे में दस हज़ार रुपये का पूर्व पूर्वदत्त व्यय यानी प्रीपेड है, प्रीपेड एक्सपेंसेस, तो इसको कहाँ दिखाया जाएगा? प्रीपेड एक्सपेंसेस, तो इस हिसाब से संपत्ति बन जाती है। देखें आर्थिक चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, लाभ हानि नियोजन खाते में, या परिचालन से लाभ में समायोजन, या आर्थिक चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में, क्योंकि प्रीपेड है ये पूर्वदत्त यानी प्रीपेड है, एडवांस में दिया गया है जो कि अगले वर्ष से संबंधित है, तो इसलिए एक तरह से ये संपत्ति बन जाती है, इसलिए इसको संपत्ति पक्ष में दिखलाया जाएगा। और अदत्त व्यय अगर होता है तो अदत्त व्यय को दायित्व पक्ष में दिखलाया जाता। इसमें जो समायोजनाएं हैं, एडजस्टमेंट हैं, चार बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, चार बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अदत्त व्यय यानी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, पूर्वदत्त व्यय यानी प्रीपेड एक्सपेंसेस, फिर दो आय होती हैं, उपार्जित आय यानी एश्योर्ड इनकम ऑन, और दूसरी होती है एक अनअर्नेड इनकम, और इनमें से एक फिर आती है आयगत स्थगित व्यय। फिलहाल यहाँ पर आर्थिक चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। अब अगला क्वेश्चन ऐसे नहीं हो सकता है क्योंकि ये सॉल्यूशन करके तभी आएगा, हालाँकि अगर इसका आंसर बता भी दिया जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका सॉल्यूशन है, वो सॉल्यूशन आना चाहिए और सॉल्यूशन जो है वो सिखाएंगे और सॉल्यूशन सारे प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चनों को इकट्ठा करके एक अलग से वीडियो बना देंगे, जिससे सॉल्यूशन वाले न्यूमेरिकल जितने भी सब कंप्लीट हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं।
यहाँ भी सॉल्यूशन का है, अगर हाँ इसमें पार्टनरशिप का इसमें दे रखा है, अगर आप पार्टनरशिप का सीखना चाहते हैं तो मेरे दूसरे वाले चैनल पर जो मुकेश कुमार कॉमर्स के नाम से है, आप उस पर जा कर के प्लेलिस्ट बनी हुई है नया अनुपात ज्ञात करना, तो उसमें आपको सारा सीखने को मिल जाएगा। ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो इसी तरह के क्वेश्चन हैं, न्यूमेरिकल के आधार पर हैं ये, और इनको ऐसे नहीं किया जा सकता जब तक हम इनको सॉल्यूशन ना करें। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं, जो क्वेश्चन नंबर हमारे पास में है दस। तो यहाँ पर हमें सुमेलित करना है, यहाँ पर मैच करके तब इसका आंसर हमें देना है। जैसा क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है, सूची एक का मिलान सूची दो से कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनिए। यहाँ पर हमें मिलान कर लेना है पहले। अब मिलान हम करें तो साझेदार का ऋण, जब तक हम दोनों को नहीं देखेंगे तब तक नहीं समझ पाएंगे। तो साझेदार का जो ऋण होता है वो छः परसेंट होता है, छः परसेंट ब्याज। साझेदार की मृत्यु, अब साझेदार की मृत्यु का जो संबंध होता है संयुक्त जीवन बीमा इसके लिए लिया जाता है। व्यवसाय में हानि, अब जब व्यवसाय में हानि होती है तो लाभ हानि खाता डेबिट होता है, यानी ये। पुनर्मूल्यन खाता और सामने दे रखा लाभ हानि समायोजन खाता, तो पुनर्मूल्यांकन खाता और ये इसमें मैच हो रहा है, ये बनते हैं। इसके हिसाब से ही हमें आंसर को देख लेना है, इसके अनुसार हमारे पास जो आंसर बनेगा, जैसे दे रखा पी, तो पी के साथ में कौन सा आ रहा है सेकंड, यानी ये हमारे पास सेकंड आ जाएगा। क्यू, क्यू हमारे थर्ड नंबर पे आ रहा है तो थर्ड हमारे पास में ये आ जाएगा। आर जो आ रहा है वो फर्स्ट नंबर पर आ रहा है और ये हमारा फोर्थ नंबर पर आ रहा है। इस तरह से हमें मैच करके देखना है। अब जो भी इस तरह से हमारे पास में आएंगे वो हम देख लेंगे कि वो कौन सा बनेगा, क्योंकि वो अभी आगे वीडियो ये आप अपने पास नोट कर लें तभी आगे बढ़ाऊंगा। अगर मैं इसको आगे बढ़ा दूंगा फिर ये दिखाई नहीं देगा, क्योंकि मुझे ये हटाना पड़ेगा तभी आगे बढ़ा पाऊंगा, स्क्रॉल कर पाऊंगा। तो इसके हिसाब से जो हमारे पास आंसर, इसका राइट आंसर होगा वो हमारे पास होगा ए बनेगा ये। हाँ, ये हमारे पास में था, एक बार और इसको देख लें, ये यहाँ पे दिखाई भी पड़ रहा है। तो साझेदार का ये था, मृत्यु ये थी, व्यवसाय की हानि डेबिट हो गई और ये इस तरह से हम देखें तो ये हमारे पास बैठ रहा है ए। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। यह भी न्यूमेरिकल है। न्यूमेरिकल के लिए मैंने पहले ही बता दिया, क्योंकि मेरे पास केवल ये मोबाइल की स्क्रीन है और मोबाइल की स्क्रीन पर इतना बड़ा न्यूमेरिकल जो है ये हो नहीं सकते, तो इसको न्यूमेरिकल के लिए तो इकट्ठा करके अलग से ही वीडियो लाएंगे।
अगला क्वेश्चन हम ले रहे हैं फोर्टीन नंबर का, अंश निर्गमन पर प्राप्त प्रीमियम का प्रयोग किया जा सकता है। यहाँ पर पूछा है प्रयोग किया जा सकता है। बोनस सबसे पहले लाभांश भुगतान के लिए, बोनस अंशों के निर्गमन के लिए, प्रबंधक को पारिश्रमिक देने के लिए या क्या किसी व्यावसायिक उद्देश्य के लिए। तो यहाँ पर बोनस सबसे पहले दे रखा है लाभांश भुगतान के लिए, इसमें भी इसका प्रयोग नहीं हो सकता। बोनस अंशों के निर्गमन के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन प्रबंधक को पारिश्रमिक देने के लिए भी नहीं किया जा सकता, ये भी नहीं किया जा सकता। राइट आंसर हमारे पास में बी होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं और ये अगला क्वेश्चन हमारे पास फिफ्टीन नंबर का, अंशों के निर्गमन पर अंश के अंकित मूल्य से जो अधिक धनराशि प्राप्त की जाती है उसे किस खाते में क्रेडिट किया जाता है? उसे किस खाते में क्रेडिट किया जाता है? तो राइट आंसर जो होगा अंश प्रीमियम खाते में इसको क्रेडिट किया जाता है। ऑप्शन हमारे पास में दे रखे हैं, अंश प्रीमियम खाता, छूट खाता यानी डिस्काउंट, अंश पूंजी खाता और लाभ हानि खाता। अंश प्रीमियम यानी share security premium account, discount account, share capital account, profit and loss account. तो right answer share premium account होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहा हूँ और अगला क्वेश्चन हमारे पास है, अंश आवंटन की राशि देय होने पर अंश आवंटन खाता किया जाता है। अगर आपको ध्यान हो तो मैंने अभी दो चार दिन पहले ही एक वीडियो डाली थी जिसमें सममूल्य पर अंशों का निर्गमन से संबंधित जर्नल एंट्री उसमें करके दिखाई थी। अगर वो आपने वीडियो देखी है और वो आपसे आते हैं तो यहाँ आप आंसर बड़े आराम से दे सकते हैं। क्वेश्चन क्या है कि अंश आवंटन की राशि देय होने पर ही प्राप्त नहीं हुई है, देय होने पर बड़े बढ़िया तरीके से वो उसमें मैंने समझाया था, आप उसको देख सकते हैं। तो इसके लिए कौन सा खाता कि, किसको पूछ रहा है, अंश आवंटन खाता डेबिट होगा, क्रेडिट होगा, डेबिट या क्रेडिट होगा या फिर उपर्युक्त सभी होंगे। जर्नल एंट्री अगर हमें आती है तो बड़े आसान आसानी उसमें हमें हो जाएगी, अन्यथा दिक्कत रहेगी क्योंकि तुक्के से काम नहीं चलने का है। तब इसके लिए लेखा होता है, अब वो लेखा क्या होता है, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डीआर और टू शेयर कैपिटल अकाउंट, ये इसका लेखा होता है, शेयर कैपिटल अकाउंट। अब इस हिसाब से इसमें क्वेश्चन में पूछा क्या है, अंश आवंटन खाता क्या होता है। तो अंश आवंटन खाता आप यहाँ पर देख रहे हैं कि डेबिट है, तो यहाँ पर राइट आंसर ए होगा यानी डेबिट होगा।
अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, प्रथम याचना की राशि प्राप्त होने पर बैंक खाता किया जाता है। मैंने अभी आपको बताया था कि वो वीडियो पड़ी हुई, अगर आप वो देख लेंगे तो उसमें आपको बहुत आसानी हो जाएगी। प्रथम याचना ही नहीं, चाहे वो आवेदन की धनराशि प्राप्त हो रही हो, चाहे आवंटन की धनराशि प्राप्त हो रही हो, चाहे किसी भी याचना की धनराशि प्राप्त हो रही हो, बैंक खाता उन सभी स्थितियों में डेबिट ही होता है, क्योंकि जब भी धनराशि प्राप्त होती है तब हम लेखा करते हैं इसका बैंक अकाउंट डी आर टू, जिस चीज़ की धनराशि प्राप्त हो रही है उसी को यहाँ पर टू में लिख दिया जाता है। आवेदन की तो आवेदन, आवंटन है तो आवंटन, और कॉल है तो कॉल। लेकिन यहाँ बात कही गई है, कही गई है प्रथम याचना, तो इसके हिसाब से यहाँ पर लिखेंगे हम फर्स्ट कॉल। अब फर्स्ट कॉल यहाँ पर जब लिखा है तो आप देख सकते हैं बैंक खाता यहाँ पर क्या हुआ है, डेबिट हुआ है। तो राइट आंसर इसका ए होगा, डेबिट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, एक संचय पूर्वाधिकार अंशधारी पिछले वर्षों में अदत्त लाभांश की मांग अधिकार स्वरूप केवल तब कर सकते हैं जब पर्याप्त लाभ हो, कंपनी का समापन हो, पर्याप्त तरल कोष हो, उनको लाभांश देने से पूर्व संचालकों ने समस्त अंशधारियों को लाभांश वितरित करने को प्रस्ताव किया हो। अब एक चीज़ बता दूं मैं आपको, इस क्वेश्चन को कई पुस्तकों में मैंने देखा है और कई पुस्तकों में इसके अलग-अलग आंसर दे रखे हैं और क्वेश्चन कई बार टीजीटी पीजीटी के एग्जाम में यह आ चुका है। कई बुक्स में इसको दिया है कंपनी का समापन पर, कंपनी के समापन पर, और किसी बुक में मैंने इसको देखा है कि उनको लाभांश देने से पूर्व संचालकों ने समस्त अंशधारियों को लाभांश वितरित करने को प्रस्तावित किया हो या प्रस्ताव दिया हो। लेकिन इसका सही राइट आंसर हमारे पास ये भी हो जाता है कि पर्याप्त तरल कोष। तो कंपनी के पास जब भरपूर मात्रा में धनराशि होती हो जाती है तब भी वो कर सकती है। तो इस तरह से क्वेश्चन कंफ्यूज है, कुल मिलाकर ये क्वेश्चन कंफ्यूज है क्योंकि अलग-अलग पुस्तकों में अलग-अलग बातें कही गई हैं। इसके लिए मैंने कई चीज़ें जब कक्षा ग्यारह से लेकर के, कक्षा बल्कि दस, कक्षा ग्यारह से लेकर के बीकॉम तक की बुक्स में मैंने इसको देख लिया है, उनमें ये सभी ऑप्शन दे रखे हैं, चारों के चारों ऑप्शन दे रखे हैं, उनमें सभी में चारों ऑप्शन दे रखे हैं कि चारों ही स्थितियों में इनका भुगतान होता है। लेकिन यहाँ पर भाई सही राइट आंसर क्लियर नहीं है।
क्योंकि ये सभी बातें इसमें ऑप्शन में चारों बातें सही है। अब आयोग इनमें से किसको सही मानता है ये कुछ नहीं कहा जा सकता, तो इस क्वेश्चन के लिए सॉरी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। न्यूमेरिकल है, इसको अलग से देखेंगे, ये भी न्यूमेरिकल है। एक खेल क्लब के संदर्भ में घास की विक्रय राशि होगी। क्वेश्चन हमारे पास चल रहा है 21। एक खेल क्लब है यानी गैर व्यापारिक संस्था है, तो घास को ये बेच रहे हैं उससे, तो पूंजी प्राप्ति होगी, एक संपत्ति होगी, या आयगत प्राप्ति होगी, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ये आयगत प्राप्ति है, क्योंकि घास की जो बिक्री है वो कई कई बार की जाएगी, कई बार करी जाएगी, तो इसका मतलब ये आयगत प्राप्ति ही होगी। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, एक क्लब के प्राप्ति एवं भुगतान खाते में नहीं दिखाना चाहिए, क्या नहीं दिखाना चाहिए? पुराने समाचार पत्रों की बिक्री या फर्नीचर के विक्रय पर हुई हानि या मानदेय का भुगतान या फिर एक कंप्यूटर की बिक्री से प्राप्त राशि। यहाँ इसका राइट आंसर होगा फर्नीचर के विक्रय पर हुई हानि, कंप्यूटर के सॉरी फर्नीचर के विक्रय पर हुई हानि, यही इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि ये जो होता है प्राप्ति एवं भुगतान खाता, ये रोकड़ खाता यानी जो कैश बुक है, कैश बुक, कैश बुक का ही संक्षिप्त रूप होता है ये। तो इसमें जो लिखे जाते हैं वो केवल नगद लेन देन लिखे जाते हैं। जो हानि जो है या लाभ जो भी कुछ होता है इसको इसमें नहीं दर्शाया जाएगा, इसको नहीं दर्शाया जाएगा। राइट आंसर यही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, प्राप्ति एवं भुगतान खाते के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है, यह क्रेडिट शेष के साथ प्रारंभ होता है, यह एक वास्तविक खाता है, इसमें केवल आयगत मदें लिखी जाती हैं, इसका अंतिम शेष वर्ष का लाभ या हानि प्रदर्शित करता है। तो पूछा है सही कथन, कि सही कथन क्या है? तो सही जो कथन है वो है, इसका सही कथन जो होगा यह एक वास्तविक, हाँ वास्तविक खाता होता है, प्राप्ति एवं भुगतान खाता जो है वो एक वास्तविक खाता है।
और नहीं, सही है, वास्तविक ही खाता होगा, ओके है, राइट है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है कि एक क्लब द्वारा प्राप्त अग्रिम चंदा निम्नलिखित रूप में दिखाया जाता है। जो अग्रिम प्राप्त चंदा है यहाँ उसकी बात चल रही है। चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में, चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, आय व्यय खाते के क्रेडिट पक्ष में या आय व्यय खाते के डेबिट पक्ष में। तो यहाँ जो अग्रिम प्राप्त चंदा है वो एडवांस में प्राप्त हो गया, संपत्ति तो हो ही नहीं सकती, तो फिर ये एक दायित्व हो जाता है। अब जब दायित्व है तो फिर ये चिट्ठे के दायित्व पक्ष में ही आएगा, यानी राइट आंसर जो इसका इसका बी होगा। दायित्व कोई भी हो आर्थिक चिट्ठे के दायित्व पक्ष में ही आते हैं। अगला क्वेश्चन न्यूमेरिकल है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। किराया क्रय पद्धति में किराया क्रेता अपने खाते निम्न विधि से रख सकता है। यहाँ पर बात चल रही है, दो बातें हैं, किराया क्रय पद्धति। किराया क्रय पद्धति में क्रेता अपने खाते निम्न विधि से रख सकता है। संपत्ति उपार्जन विधि या संपूर्ण नगद मूल्य विधि या दोनों में से कोई भी विधि या फिर इनमें से कोई भी नहीं। राइट आंसर जो इसका होगा वो हमारे पास होगा सी। दोनों ही विधियों से इसके खाते रखे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिकार शुल्क के स्वरूप हैं। अधिकार शुल्क के स्वरूप हैं खान संबंधी अधिकार शुल्क या एकस्व या पेटेंट संबंधी अधिकार शुल्क या कृत्य स्वाम्य या कॉपीराइट संबंधी अधिकार शुल्क या फिर उपर्युक्त सभी। यहाँ एक बात समझ लें कि अधिकार शुल्क किन किन चीज़ों पर मिलता है, इसको अगर हम समझ लें तब। खतों तेल खा तेल के कुएँ हैं, खाने हैं, ये सब होता है, पेटेंट अधिकार है, कॉपीराइट है, यानी सभी है, सभी पर इस पर अधिकार प्राप्त होता है अधिकार शुल्क प्राप्त करने का। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, लघु संचय खाता किसकी पुस्तकों में खोला जाता है? लघु संचय खाता क्वेश्चन हमारे पास है, तो लघु संचय खाता पट्टादार की पुस्तकों में खोला जाता है या पट्टेदार की पुस्तकों में खोला जाता है या उपर्युक्त दोनों की पुस्तकों में खोला जाता है या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं, किसी की पुस्तकों में नहीं खोला जाता है। राइट आंसर इसका होगा ये पट्टेदार की पुस्तकों में खोला जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास है, पट्टाधारी द्वारा पट्टे पर ली गई संपत्ति का पूर्ण या आंशिक भाग किसी अन्य को पट्टे पर प्रदान करना कहलाता है। वो क्या कहलाता है? लघु कार्य खाता, अधिकार शुल्क खाता या उपपट्टा या फिर पट्टा। राइट आंसर हमारा होगा यहाँ पर उपपट्टा। जब एक पट्टाधारी अपने पट्टे को दूसरे को दे देता है या पूरी तरह से दे या आंशिक रूप से दे तो वो पट्टा कहलाता है। कभी कभी यहाँ पर शब्द कंफ्यूज करने के लिए कह दे, कह देते हैं ये आंशिक रूप, केवल एक ही शब्द मिलेगा, या फिर पूर्ण रूप। तो यहाँ पर ये कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं, चाहे आंशिक हो, आंशिक का मतलब है कुछ भाग, पूर्ण का मतलब है पूरी का पूरा। तो चाहे दोनों में से किसी भी तरह से हो, ये हमारा उपपट्टा ही कहलाता है। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास में है जो कह रहा है किराया क्रय पद्धति में मरम्मत का दायित्व किस पर होता है। किराया क्रय पद्धति, हायर परचेस प्राइस, क्रेता पर, विक्रेता पर या अंशतः क्रेता पर और अंशतः विक्रेता पर या उपर्युक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर होगा इसका विक्रेता पर। अब आखिर विक्रेता पर क्यों होता है? क्योंकि अगर किस्तों का भुगतान नहीं होता है तो ये वस्तु को वापस अपने कब्जे में ले लेता है और जो भी धनराशि जमा हुई होती है उसको किराया मान लिया जाता है, ऐसा अधिनियम में कहा गया है और ये बिल्कुल राइट है। दूसरा, इसका स्वामी विक्रेता ही रहता है, इसलिए जिम्मेदारी विक्रेता की होती है। जबकि किस्त पद्धति में क्या होता है, किस्त पद्धति में जो है वो सारा दायित्व हो जाता है क्रेता का, और अगर वो किस्त जमा नहीं कर पाता है तो विक्रेता उस पर उस वस्तु को जब्त नहीं कर सकता, वस्तु को नहीं ले सकता है, केवल वो जमा ना की गई धनराशि के लिए दावा कर सकता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम चल रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, ऐसा व्यक्ति जिसने किराया क्रय अनुबंध के अंतर्गत माल के क्रेता को माल दिया हो उसे कहते हैं। माल का स्वामी, किराया क्रेता या पट्टेदार या पट्टा दाता। भाई खरीदने वाले की यहाँ पर बात आ रही है तो खरीदने वाले को क्या कहा जाता है? किराया क्रेता, हायर परचेसर। इसको हायर परचेसर नहीं, क्या कह रहे हैं आप, ऐसा व्यक्ति जिसने किराया क्रय अनुबंध के अंतर्गत माल के क्रेता को माल दिया हो, यानी बेचने वाले की बात पूछ रहा है तो यहाँ पर ये गलत होगा, माल बेचने वाले की बात कर रहा है, तो फिर ये होगा हमारे पास में ए, माल का स्वामी। क्वेश्चन देखें, ऐसा व्यक्ति जिसने किराया क्रय अनुबंध के अंतर्गत माल के क्रेता को माल दिया है, यानी विक्रेता ने क्रेता को दिया है, उसे कहते हैं। तो इसे अभी मैंने ऊपर भी क्वेश्चन में बताया, माल का स्वामी जो रहता है वो विक्रेता ही रहता है, यहाँ विक्रेता ही की ही बात चल रही है, तो वो माल का स्वामी कहलाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, किराया क्रय पद्धति में विक्रेता माल का करा सकता है, क्या करा सकता है? पहले देख लें बात किसकी चल रही है, किराया क्रय पद्धति की और विक्रेता की। किराया क्रय पद्धति में विक्रेता माल का करा सकता है, क्या करा सकता है? बीमा करा सकता है, उसको गिरवी रख सकता है या विक्रय करा सकता है, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर इसका होगा, क्योंकि जैसा अभी ऊपर आपने देखा कि उसकी सुरक्षा के लिए, उसकी मरम्मत के लिए जो भी दायित्व है वो विक्रेता का ही होता है। तो दुर्घटना से बचने के लिए ये इसका बीमा करा लेता है। कौन? विक्रेता। अगले क्वेश्चन की ओर है और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है जो कि कह रहा है किस्त भुगतान पद्धति के अंतर्गत विक्रेता की पुस्तकों में कौन-कौन से खाते खोले जाते हैं। किसकी पुस्तकों में ये कह रहा है वो देख लें। किस्त भुगतान पद्धति के अंतर्गत विक्रेता की पुस्तकों में कौन-कौन से खाते खोले जाते हैं, विक्रेता की पुस्तकों में, और किस्त भुगतान पद्धति के बारे में यहाँ पर बात चल रही है। किराया क्रय पद्धति नहीं, किस्त भुगतान पद्धति में विक्रेता के यहाँ पर क्रेता का खाता खोला जाता है, ब्याज का खाता खोला जाता है, या ब्याज उचंत खाता खोला जाता है, या उपर्युक्त सभी खाते खोले जाते हैं। तो राइट आंसर है किस्त भुगतान पद्धति में ये सभी खाते खोले जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, किस्त भुगतान पद्धति में विक्रय होता है। अब किस्त भुगतान पद्धति में विक्रय कैसा होता है? नगद होता है। अगर नगद होता है तो तो एक बात ही नहीं रह गई किस्त किराए किराया पद्धति की। उधार होता है या फिर उपर्युक्त दोनों होते हैं या इनमें से कोई नहीं होता। राइट आंसर होगा बी, उधार, क्योंकि इसमें उधारी वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है जो कह रहा है सुपुर्दगी किस्त को छोड़कर, सुपुर्दगी किस्त को छोड़कर प्रत्येक किस्त के भाग होते हैं, यानी जो सबसे पहले किस्त दे दी जाती है उसको सुपुर्दगी किस्त कहा जाता है। वस्तु के नकद मूल्य का भाग या अदत्त नकद मूल्य पर ब्याज का भाग, उपर्युक्त ए बी दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जो सुपुर्दगी किस्त होती है वस्तु के नकद मूल्य, वस्तु के नकद मूल्य का भाग और अदत्त नकद मूल्य पर ब्याज का भाग, यहाँ दोनों की बात है। जब दोनों की बात है तो राइट आंसर यहाँ पर होगा सी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है जो ये कह रहा है, हाँ।
क्वेश्चन जो है कह रहा है वो कह रहा है कि एक पॉलिसी जिसकी कोई परिपक्वता अवधि नहीं है, यानी निर्धारित अवधि नहीं है, जो बीमाकृत व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात ही देय है, यानी मृत्यु के पश्चात ही इसको दिया जाता है, और जिसकी प्रीमियम दर कम होती है वह है। अब वह कौन सी है? बंदोबस्ती यानी एंडोमेंट जीवन बीमा पॉलिसी, या संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी, या फिर वार्षिक पॉलिसी, या पूर्ण जीवन पॉलिसी। तो इसका राइट आंसर जो होगा पूर्ण जीवन पॉलिसी, क्योंकि जीवन के बाद ही मिलती है और ये धनराशि जिसका बीमा होता है उसको मिलती नहीं है, दूसरे जो उसके उत्तराधिकारी होते हैं, नामित व्यक्ति होते हैं, उसको मिलता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, क्षतिपूर्ति का सिद्धांत लागू होता है। क्षतिपूर्ति, अब क्षतिपूर्ति जीवन बीमा में होता है या जीवन तथा अग्नि बीमा में, या फिर जीवन तथा समुद्री बीमा में, या फिर अग्नि तथा समुद्री बीमा। तो जब जीवन का नाम आ रहा है तो जीवन जिन जहाँ पे भी इसका नाम आ रहा है उसमें तो हो ही नहीं सकती क्षतिपूर्ति। क्षतिपूर्ति तो दुर्घटना में होती है और दुर्घटना से संबंधित यहाँ पर दो चीज़ें हैं, वो है अग्नि तथा समुद्री बीमा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित में सभी स्थिर लागत है एक को छोड़कर, यानी सभी स्थिर लागत है एक को छोड़कर, यानी क्वेश्चन यहाँ पर जो पूछा जा रहा है वो नेगेटिव पूछा जा रहा है कि स्थिर लागत। निम्नलिखित में सभी स्थिर लागत है एक को छोड़कर। अब बीमा फीस, देय किराया, निवेशकों की निदेशकों की फीस या उत्पादन विक्रय पर लाइसेंस फीस। तो इसका जो राइट आंसर है वो उत्पादन उत्पाद विक्रय पर लाइसेंस फीस। क्वेश्चन को देख लें एक बार। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में सभी स्थिर लागत है एक को छोड़कर। तो राइट आंसर यहाँ पर हमारे पास में उत्पाद विक्रय पर लाइसेंस फीस है, यही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है जो कि न्यूमेरिकल से संबंधित है, अलग से इसको कराएँगे।
बीमाकर्ता वह है, ये मैं आपको एक चीज़ बताऊं, न्यूमेरिकल छोड़ने की यहाँ पर दो वजह हैं कि एक तो मेरे पास स्क्रीन छोटी है और दूसरी वजह है कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और जब काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती है तो उसको अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत होती है, डाटा ज़्यादा खर्च हो जाता है, नेटवर्क अच्छे नहीं चल रहे हैं, इसलिए इसको छुड़वा रहे हैं। बीमाकर्ता वह है जिसने अपनी वस्तु अथवा जीवन का बीमा कराया है, बीमे के दावे को प्राप्त करने के लिए कानूनी अदालत में बात प्रस्तुत किया है, बीमे की वस्तु सामग्री के नष्ट होने पर उसकी क्षतिपूर्ति का वादा किया है, या एक व्यक्ति की बीमा पॉलिसी लेने में मदद की है। तो यहाँ पर हमें देखना है कि आखिर क्या सही है। तो राइट आंसर जो यहाँ पर हमारे पास होगा वो राइट आंसर है बीमे की वस्तु सामग्री के नष्ट, यानी वस्तु है, सामग्री है, जो भी कुछ है वो जिसका बीमा कराया अगर वो नष्ट होती है तो उसकी क्षतिपूर्ति का दावा स्वीकार करती है। ये है, इस पर दावा किया जाता है। राइट आंसर सी। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है प्राइमेज में सम्मिलित है। अब प्राइमेज में सम्मिलित है, क्या सम्मिलित है? ऑप्शन में है हमारे पास रेल भाड़ा, जहाजी भाड़ा, विदेशी विनिमय पत्र राशि या फिर उत्पादन शुल्क। तो राइट आंसर यहाँ हमारे पास होता है जो जहाजी भाड़ा होता है उसी को प्राइमेज के अंतर्गत शामिल किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास है पुनर्बीमा से आशय। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केवल दोहरे बीमा से है, एकल बीमा से है, स्वामी का एक से अधिक कंपनी द्वारा बीमा कराने से है, या एक बीमा कंपनी द्वारा दूसरी बीमा कंपनी से बीमा कराने से है। जब कोई बड़ा बीमा होता है और एक कंपनी ने बीमा उसका कर दिया और उसने बीमा दूसरी कंपनी के द्वारा करा लिया है, यानी एक ही आइटम का, वस्तु का, व्यक्ति का जो बीमा है वो दो कंपनियों के द्वारा जब होता है तब उसे पुनर्बीमा कहा जाता है। तो राइट आंसर इसका डी होगा कि एक बीमा कंपनी द्वारा दूसरी बीमा कंपनी से बीमा कराने से है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित में कौन एक नौवहन बीमा नहीं है? नौवहन, नौवहन का मतलब है समुद्र से संबंध मतलब आएगा यहाँ पर, जैसे यहाँ पर दे रखा पोतकाय, पोतकाय बीमा यानी ये समुद्री बीमा ही संबंधित होता है, परिवहन बीमा है, माल भाड़ा है, माल बीमा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है भाई ये संबंधित है, ये भी संबंधित है, ये भी संबंधित है, ये तीनों बीमे इस तरह के होते हैं। लेकिन परिवहन बीमा जो सड़क पर वाहन चलते हैं उससे संबंधित है, ये वाला नहीं है और यही राइट आंसर हमारा होगा क्योंकि यहाँ पर निगेटिव पूछा नौवहन बीमा नहीं है। तो राइट आंसर इस तरह से हमारे पास में होगा बी, परिवहन बीमा।
अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि सांख्यिकी अनुसंधान में कौन सा कार्य नहीं किया जाता? विभ्रम का अनुमान, समकों का वर्गीकरण, समकों का संपादन या अशुद्धि का विश्लेषण। राइट आंसर यहाँ पर है जो विभ्रम है, जो कि अंतर आता है, उन अंतरों का अनुमान नहीं लगाया जाता। राइट आंसर विभ्रम का अनुमान है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सांख्यिकी अनुमानों और संभाव्यताओं का विज्ञान है। सांख्यिकी अनुमानों और संभाव्यताओं का विज्ञान है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है ये हमें देखना है। क्वेश्चन बॉडिंगटन जो विद्वान हैं, जो सांख्यिकी के बारे में इन्होंने काफ़ी कुछ दिया है, बुक भी इनकी छपी है, इन्होंने ही ये बात कही है कि सांख्यिकी अनुमानों अनुमानों और संभाव्यताओं का विज्ञान है। राइट आंसर है, अगर बाउले पे आप जा रहे हैं तो बाउले का जो बात थी वो थी सांख्यिकी माध्यमों का विज्ञान है। यहाँ पर बात कही गई है सांख्यिकी अनुमानों तथा संभाविता का संभाव्यताओं का विज्ञान है। बोडिंगटन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रवृत्ति की एक माप है। केंद्रीय प्रवृत्ति की एक माप है, बहुलक, अपकिरण की माप, विषमता, माध्य विचलन। तो केंद्रीय प्रवृत्ति की जो माप होती है वो माप होती है माध्य माध्यिका विचलन, यानी मीन, मीडियन और मोड। राइट आंसर हमारे पास होगा ए, यानी बहुलक। अगला क्वेश्चन हमारे पास न्यूमेरिकल का है, इसको अलग से ही करेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, सारे सेट के जितने भी न्यूमेरिकल हैं सबकी एक वीडियो अलग से ले आएंगे उसकी। माध्य माध्यिका एवं बहुलक के मूल्य एक होते हैं, धनात्मक विषम वितरण में, ऋणात्मक विषम वितरण में या सममित वितरण में या इन सभी में। राइट आंसर जो होगा वो होगा यहाँ पर सममित वितरण में। ये सममित वितरण में होगा क्योंकि इसमें एक वक्र जो बनता है और तीनों के मान इसमें बराबर ही निकल करके आते हैं। राइट आंसर सी होगा, सममित वितरण। अगला क्वेश्चन है, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास में आपको यह दिखाई दे रहा है कि सूची एक के समूहों का मिलान सूची दो से कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो तरीका इससे पहले भी अभी बताया था, सूचकांक, आधार वर्ष, आधार वर्ष का निर्देशांक और पारिवारिक आय व्यय रीति। इनको पहले अगर मालूम है तो पहले इसको मैच ही किया जाएगा और जब मैच करेंगे तभी सही निकल कर आएगा। अब जैसे सूचकांक है तो सूचकांक जो है वो है आर्थिक बैरोमीटर।
पहले का यानी ए का सी, ए का सी हो गया। इसको थोड़ा सा और स्क्रॉल करके ऊपर लेते हैं क्योंकि ऑप्शन भी हमें दिखाई देना चाहिए। तो सूचकांक जो हो गया वो ये हो गया, यानी ए का सी। अब ए का हम यहाँ पर देख लें सी किसमें दे रखा है, इसी तरह से फिर दे रखा है आधार वर्ष। अब आधार वर्ष जो है वो हमारे पास एक सामान्य स्थिति होती है। आधार वर्ष का निर्देशांक, आधार वर्ष का निर्देशांक ये हमारे पास हंड्रेड और पारिवारिक आय व्यय रीति जो है इस सूत्र से ज्ञात की जाती है। तो इस तरह से अब आप यहाँ पर देख सकते हैं किसका क्या है। ए का सबसे पहले आप देखें यहाँ पर थर्ड, तो ए का थर्ड जो है वो यहाँ आ रहा है और बी का फर्स्ट है तो बी का फर्स्ट यहाँ पर है और सी का फोर्थ है वो यहाँ है और डी का सेकंड है ये, यानी राइट आंसर यहाँ बी निकल करके आ रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, वह व्यवस्था जिसके अंतर्गत ऐसी कार्य प्रणाली व्यवस्थित कर दी जाती है कि एक कर्मचारी का कार्य दूसरे कर्मचारी द्वारा कार्य की प्रगति में ही जांच लिया जाए कहलाता है। अब वो आंतरिक अंकेक्षण कहलाता है, आंतरिक रोकथाम या स्वकीय अंकेक्षण या नैतिक जांच कहलाती है। तो यहाँ पर ये नैतिक जांच नहीं कहलाएगी क्योंकि यहाँ जांच की बात नहीं हो रही है, यहाँ तो जांच स्वतः ही अपने आप हो रही है और वो कहलाता है आंतरिक अंकेक्षण। आंतरिक अंकेक्षण में जो भी स्टाफ होता है उसके द्वारा सब एक दूसरे के कार्य को अपने आप ही जांच होती रहती है। अगला क्वेश्चन है, कानूनी अंकेक्षण किसके द्वारा आवश्यक है, किसके लिए आवश्यक है? कानूनी अंकेक्षण किसके लिए आवश्यक है? एक व्यापारी के लिए, साझेदारी के लिए, लोक समिति के लिए या संयुक्त परिवार व्यवसाय में। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो लोक समिति या लोक सीमित कंपनी में। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, कार्यालय टेलीफोन का घरेलू उपयोग, घरेलू उपयोग या प्रयोग जो है वो क्या है? श्रम का गबन, संपत्ति का गबन, सुविधा का गबन या इनमें से कोई, कोई भी नहीं। तो ये संपत्ति का यहाँ पर संपत्ति की तो बात चल रही है, कार्यालय का जो टेलीफोन है वो एक संपत्ति है और इसमें जो है संपत्ति का गबन हो रहा है। राइट आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, वार्षिक लेखों के साथ अंकेक्षण रिपोर्ट दी जाती है वैधानिक अंकेक्षक द्वारा, आंतरिक अंकेक्षक द्वारा, सरकारी अंकेक्षक द्वारा या सचिवीय अंकेक्षक द्वारा। राइट आंसर यहाँ पर है वैधानिक अंकेक्षक के द्वारा ये रिपोर्ट सौंपी जाती है, दी जाती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में आ रहा है, कोई कंपनी ऐसे एक व्यक्ति या फर्म को अपने लेखा परीक्षक नियुक्त नहीं कर सकती।
जो कंपनियों का लेखा परीक्षण हाथ में लिए हो, यानी कितनी कंपनियों का वो लेखा परीक्षण का कार्य और ले चुका है, वो हमें यहाँ पर देखना है। बारह, बीस, पच्चीस या अट्ठाईस। राइट आंसर है यहाँ पर बीस। क्वेश्चन को देखें, कोई कंपनी ऐसे एक व्यक्ति या फर्म को अपने लेखा परीक्षक नियुक्त नहीं कर सकती जो 20 कंपनियों का लेखा परीक्षण हाथ में लिए, यानी 20 कंपनियों का कार्य वो पहले ही देख रहा हो, तो उसको लेखा परीक्षक नहीं रखा जा सकता। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहा हूँ और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, प्रबंधक अंकेक्षण का संबंध निम्न के सत्यापन से है। प्रबंध अंकेक्षण का संबंध निम्न के सत्यापन से है। कंपनी की लाभदायकता, कंपनी की वित्तीय स्थिति, प्रबंध पद्धति और प्रतिक्रियाओं की समीक्षा, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। राइट आंसर यहाँ पर होगा प्रबंध समिति, प्रबंध पद्धति और प्रक्रियाओं की समीक्षा, यानी प्रबंधन का कार्य किस प्रकार का है, प्रबंध अंकेक्षण का संबंध इससे ही संबंधित होता है, इसी का सत्यापन यहाँ पर होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, एक अंकेक्षक एक प्रहरी, यानी एक प्रहरी होता है, ना कि रक्त पिपासु यानी शिकारी कुत्ते की तरह, और पालतू कुत्ते की यहाँ पर तुलना की जा रही है। यह निम्नलिखित मुकदमे में कहा गया था। किस मुकदमे में कहा गया था? लंदन ऑयल स्टोरेज कंपनी में, या किंग्स कॉटन मिल्स लिमिटेड के द्वारा, या लंदन जनरल बैंक में की स्थिति में, या फिर डिलाइटफुल सिगरेट कंपनी लिमिटेड के संबंध में, यानी किस संबंध में ये बात कही गई थी, किस केस में ये बात कही गई थी। तो ये था किंग्स कॉटन मिल्स लिमिटेड, यानी बी इसका राइट आंसर है। इससे संबंधित जो मुकदमा चला था अंकेक्षण को ही लेकर के, तो उसमें अंकेक्षक में यही बात कही गई थी, जो कि जो संज्ञा जो ये दी जा रही है, तुलना जो की जा रही है, जो कि गलत है लेकिन की गई है, तो क्या किया जाए, तो अब राइट आंसर यही है। अगला क्वेश्चन हमारे पास, एक व्यापार उन व्यवसायों के लिए उपयुक्त नहीं होता, यानी एकाकी व्यापार, एकाकी व्यापार, एकल व्यापार उन व्यवसायों के लिए उपयुक्त नहीं होता जो कि आकार में बहुत बड़े हों, जहां कम पूंजी की आवश्यकता होती है, जहां जोखिम की मात्रा अधिक ना हो, जिनमें ग्राहकों पर व्यक्तिगत ध्यान देना आवश्यक हो। तो राइट आंसर यहाँ पर हमारे पास होगा ए, क्योंकि जो कि आकार में बहुत बड़े हैं, यहाँ पर एकल व्यापार की उचित नहीं रहेगा, यहाँ तो साझेदारी व्यापार की ही आवश्यकता होगी।
जहाँ कम पूंजी की आवश्यकता है इसलिए एकल व्यापार होता है। जहाँ जोखिम की मात्रा अधिक ना हो, कम अधिक मात्रा है, अगर जोखिम जोखिम कम है तब भी एकल ही व्यापार होता है। तो राइट आंसर जो है वो ए होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एकल व्यापारी का दायित्व होता है, सीमित होता है, असीमित होता है या व्यवसाय में विनियोजित पूंजी की सीमा तक या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो इसके बारे में बहुत बार बताया पढ़ाया गया है और पहले भी आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। इनका जो दायित्व है वो असीमित होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं कि एक साझेदारी समझौता हो सकता है मौखिक, लिखित या मौखिक अथवा लिखित दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसके बारे में भी बहुत सभी ने पढ़ रखा होगा कि जो अनुबंध है, जो एग्रीमेंट है, वो मौखिक या लिखित दोनों किसी प्रकार का हो सकता है, लेकिन लिखित जो है वो उचित होता है। यहाँ उचित नहीं पूछा है, यहाँ किस प्रकार का हो सकता है ये पूछा गया है। तो राइट आंसर हमारे पास सी है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, कह रहा है कि एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी निर्गमित कर सकती है। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की यहाँ पर बात चल रही है, वो क्या कर सकती है? अंश अधिपत्र, अंश प्रमाण पत्र, ऋण पत्र या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो एक कंपनी केवल अंश प्रमाण पत्र निर्गमित कर सकती है, वो भी जो इसके निर्धारित सदस्य हैं उन्हीं को। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है इकसठ, संयुक्त पूंजी वाली कंपनी। संयुक्त पूंजी वाली कंपनी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण गुण है सीमित दायित्व, अंशों की हस्तांतरण हस्तांतरणीयता या विस्तार क्षेत्र या अधिनियम द्वारा स्थापना। तो इसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता के बस विशेषताएँ तो सभी हैं, विशेषताएँ तो सभी हैं, लेकिन महत्वपूर्ण विशेषता पूछी गई है तो महत्वपूर्ण जो विशेषता है वो है इसका सीमित दायित्व है। केवल जितने अंशों को क्रय किया गया है उतने ही अंशों की धनराशि देने तक इसका दायित्व सीमित होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में आता है और क्वेश्चन है आधारभूत विचार जिस पर एक सहकारी समिति बनाई जाती है कहलाता है संगठन में शक्ति होती है, एक सबके लिए सब एक के लिए, या हम संगठित होकर प्रतियोगिता का अच्छा सामना कर सकते हैं, या विविधता में एकता। तो ये किस आधार पर होती है हमें देखना है। इसके लिए जो ऑप्शन कहा जाता है राइट जो वाक्यांश भी है कि एक सबके लिए और सब एक के लिए, यानी सबका भला, सभी के भले के लिए बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है गैर बैंकिंग व्यवसाय करने वाले फर्म में साझेदारों की अधिकतम संख्या है। गैर बैंकिंग व्यवसाय, यहाँ बैंकिंग व्यवसाय की बात नहीं है, गैर बैंकिंग, और गैर बैंकिंग यानी सामान्य व्यवसाय। तो सामान्य व्यवसाय में जो संख्या होती है अधिकतम साझेदारों की वो होती है बीस। और भारतीय साझेदारी अधिनियम में इसके बारे में कोई चर्चा नहीं है, वो चर्चा है भारतीय कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। ये जो ऑप्शन दे रखे हैं उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार दे रखे हैं और 2013 के अनुसार दिए होते तो इनमें एक ऑप्शन कोई ना कोई अलग से और दे रखा होता जो कि राइट वाला होता और जिसमें संख्या होती है सौ।
अगला क्वेश्चन है, और क्वेश्चन हमारे पास है, एक व्यापारिक इकाई के सामाजिक उत्तरदायित्व में यह सम्मिलित नहीं है। सामाजिक उत्तरदायित्व, दुर्लभ संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग, रोजगार के अवसर उत्पन्न करना, अंशधारियों के प्रति दायित्व, आर्थिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण करना। राइट आंसर है एक व्यापारिक इकाई के सामाजिक उत्तरदायित्व, अंशधारियों के प्रति दायित्व। यहाँ नेगेटिव पूछा गया, बाकी सब यहाँ पर ओके हैं, राइट हैं सब, यही यहाँ पर नेगेटिव है, अंशधारियों के प्रति दायित्व। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है विकेंद्रीकरण। तो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण मैंने किसी को उसमें समझाया था, सेट में पूरा इसका अर्थ बताया था। विकेंद्रीकरण का सर्वप्रथम प्रादुर्भाव हुआ था, यानी इसकी जो शुरुआत हुई थी वो जर्मनी से हुई थी। ऑप्शन दे रखे हैं फ्रांस के उद्योगों में, ब्रिटेन के उद्योगों में, या रूस के उद्योगों में, या फिर जर्मनी के उद्योगों में। राइट आंसर जो है वो है जर्मनी के उद्योगों में। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, विपणन के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अब विपणन के अंतर्गत काय का अध्ययन किया जाएगा भाई? विक्रय प्रबंध का, उपभोक्ताओं की संतुष्टि का, उपभोक्ताओं की क्रय संबंधी व्यवहार का, या फिर उपरोक्त सभी। तो राइट यहाँ पर आंसर जो है वो हमारे पास में विक्रय प्रबंध का भी इसमें अध्ययन होता है, उपभोक्ताओं की संतुष्टि का भी और उपभोक्ताओं की क्रय संबंधी व्यवहार का भी। तो यहाँ कुल मिलाकर जो राइट आंसर होता है वो होता है डी। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, जब उत्पादों को दुकान के भीतर ही प्रदर्शित किया गया हो, जब उत्पादों को दुकान के भीतर ही प्रदर्शित किया गया हो तो विज्ञापन की इस विधि को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑप्शन में है विंडो डिस्प्ले, काउंटर डिस्प्ले, विशेष विज्ञापन करना या अंतः विज्ञान। तो राइट आंसर यहाँ पर है अंतः विज्ञापन, विज्ञानी विज्ञापन, इंटरनल एडवर्टाइज। अगला क्वेश्चन हमारे पास पीडीएस का पूरा रूप क्या है? यहाँ पर ये शॉर्ट फॉर्म दे रखी है और इस शॉर्ट फॉर्म से हमें इसकी फुल फॉर्म दे रखी देखनी है। पहला दे रखा है फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, दूसरा दे रखा है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सिस्टम और तीसरा दे रखा है पीपल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और चौथा दे रखा है परपोजिव डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। यहाँ पर अब जो राइट आंसर है वो हमारे पास राइट आंसर है बी, पी से पब्लिक, डी से डिस्ट्रीब्यूशन और एस से सिस्टम।
तो ये इसे कह सकते हैं पब्लिक यानी सार्वजनिक डिस्ट्रीब्यूशन वितरण और सिस्टम प्रणाली, सार्वजनिक वितरण प्रणाली इसको कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में, भारत में आर्थिक उदारीकरण की प्रक्रिया व्यावहारिक रूप से किस वर्ष में आरंभ हुई थी? कि उदारीकरण की, उदारीकरण की है इक्यावन या इक्यानवे, इक्यावन इक्यानवे इन दोनों में ही है। इक्यावन तो इक्यावन में नहीं है, इक्यानवे, इक्यानवे इसका राइट आंसर होगा, 1991 यही राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। भारत में औद्योगिक विकास मंद गति से होने का कारण है, मंद गति से औद्योगिक विकास हो रहा है, उसका कारण क्या है? और उसके कारण हमारे पास में दे रखे हैं बिजली की कमी, श्रमिक अशांति, पूंजी की कमी या फिर उपरोक्त सभी। राइट आंसर यहाँ पर है उपरोक्त सभी कारण हैं मंद गति के। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम स्थापित करते समय क्या उद्देश्य होता है? सामाजिक कल्याण, राष्ट्रीय हित या श्रमिक कल्याण या उपर्युक्त सभी। कई बार कई सेटों में आ चुका है, यह राइट आंसर सभी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है। अब मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ में ऑप्शन है हमारे पास कृषि एवं औद्योगिक क्षेत्र का संतुलित विकास, ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र का सम्मिलित विकास, ग्रामीण तथा शहरी गरीबों के मध्य संपत्ति का बराबर विभाजन, निजी एवं सरकारी क्षेत्र का सह अस्तित्व। क्वेश्चन हमारे पास ये है मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है इसमें हमारे पास ऑप्शन जो होगा वो होगा निजी एवं सरकारी क्षेत्र का सह अस्तित्व, यानी राइट आंसर डी होगा। अगर हम शहरी और ग्रामीण पर पहुंच गए गलत हो जाएगा, राइट आंसर डी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में संचार का नवीनतम तथा सर्वाधिक विश्वसनीय साधन कौन सा है? संचार का स्पीड पोस्ट, टेलेक्स या फैक्स या फिर ईमेल। तो इसके बारे में सभी जानते हैं, ईमेल सबसे ज़्यादा विश्वसनीय है, प्रसिद्ध है। फैक्स की सुविधा हर जगह नहीं हो पाती है और ईमेल आसान तरीका भी है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, इसमें से या इनमें से कौन सा कार्यालय प्रबंधन का तत्व नहीं है? कार्यालय प्रबंधन का पर्यावरण, साधन, विपणन, प्रबंधकीय योग्यता। तो राइट आंसर हमारे पास यहाँ होगा विपणन।
कार्यालय प्रबंध की यहाँ पर बात चल रही है, कार्यालय प्रबंध का तत्व नहीं है। पर्यावरण, वातावरण, साधन, प्रबंधकीय योग्यता की सब आ रहे हैं उसके अंदर। विपणन मार्केट से संबंधित है, तो विपणन ही इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास होगा, कार्यालय का प्राथमिक कार्य है। अब कार्यालय का प्राथमिक कार्य क्या है? अभिलेख तैयार करना, प्रयोग करना तथा इन्हें सुरक्षित रखना। दूसरा है कर्मचारी वर्ग को पारिश्रमिक प्रदान करना। तीसरा है प्रबंध नीतियों का क्रियान्वयन करना, कंपनी की संपत्तियों की सुरक्षा करना। यहाँ पूछा गया है प्राथमिक कार्य कौन सा है, तो राइट आंसर जो है प्रबंध नीतियों का जो क्रियान्वयन है, भाई जो प्रबंध की प्रबंधन द्वारा जो नीतियाँ बनाई गई हैं उसको क्रियान्वित रूप जो दिया जाना है वो कार्यालय का प्राथमिक कार्य है, उसी के अंतर्गत सारा कुछ आता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कार्यालय प्रबंधक। कार्यालय प्रबंधक जो है वो उच्च प्रबंध नीतियों को कार्य रूप में परिणत करने हेतु उत्तरदायी होता है, या फिर लिपिकीय सेवाएँ प्रदान करता है, या जनसंपर्क अधिकारी के रूप में कार्य करता है, या फिर उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर जितने भी कार्य हैं ये सब कार्यालय प्रबंधक के ही हैं, तो राइट आंसर जो होगा वो होगा उपर्युक्त सभी। अगर आवाज़ नहीं आ रही हो तो हेडफोन या ईयरफोन का यूज जरूर करें। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास है कि एक साझेदारी समझौता हो सकता है मौखिक, लिखित, मौखिक अथवा लिखित, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो इसका होगा, ये दोनों ही हो सकते हैं, कई बार ये रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, मौखिक अथवा लिखित दोनों प्रकार का हो सकता है, लेकिन उचित अगर पूछ लिया जाए तो वो लिखित ही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है फर्म का पंजीकरण है। फर्म का पंजीकरण साझेदारी अधिनियम के अनुसार अनिवार्य है, कंपनी अधिनियम के अनुसार अनिवार्य है, ऐच्छिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं, तो इसके बारे में सब जानते हैं, ऐच्छिक होता है साझेदारी फर्म का पंजीकरण। अगला क्वेश्चन है साझेदारी में साझेदारों का दायित्व होता है, सब जानते हैं, यहाँ पर पृथक है, संयुक्त है, संयुक्त अथवा पृथक, संयुक्त एवं पृथक। तो यहाँ पर किस तरह का दायित्व, किस तरह का दायित्व जो होता है, संयुक्त एवं पृथक दोनों प्रकार से यहाँ पर होता है, अलग-अलग और संयुक्त दोनों प्रकार से। नहीं, यहाँ एक ऑप्शन यहाँ पर गलत है, यहाँ पर ऑप्शन गलत दे रखा है।
साझेदारी में साझेदारों का दायित्व होता है। अब यहाँ पर ए आप देख सकते हैं तो ए पे जो दे रखा है पृथक और बी पर संयुक्त और सी पर संयुक्त एवं पृथक। अब डी पर भी यही दे रखा है जो सी दे रखा है और वही डी दे रखा है संयुक्त। नहीं, ठीक है, यहाँ पर अथवा लगा हुआ है, यहाँ पर अथवा संयुक्त या पृथक, और इस डी में जो दे रखा है संयुक्त एवं पृथक, यानी कि दोनों प्रकार से, तो डी राइट आंसर है, ठीक है, ओके है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, एक निजी कंपनी नहीं करती है। अब एक निजी कंपनी क्या नहीं करती है? अंश हस्तांतरण अधिकार प्रतिबंध, सदस्यों की संख्या सीमित, अंकेक्षक की नियुक्ति या अंश क्रय का सार्वजनिक आमंत्रण। तो राइट आंसर सभी जानते हैं कि अंशों को क्रय करने के लिए आमंत्रण तो ये करती ही नहीं है आम जनता को। राइट आंसर डी होगा। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास में है कि एक सीमित दायित्व वाली सार्वजनिक कंपनी की सामान्य सभा के लिए कार्यवाहक संख्या होती है, जिसको कोरम कहा जाता है। दो सदस्य, तीन सदस्य, चार सदस्य या फिर पाँच सदस्य। तो राइट आंसर होगा इसका, तो ये कोरम जो होता है ये पाँच सदस्यों का होता है, फाइव मेंबर्स। अगली, अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, विधि की, अब विधि कानून को ही कहा जाता है, विधान को कहा जाता है। विधि की निगाह में एक निजी कंपनी को सार्वजनिक कंपनी मान लिया जाएगा यदि इसके सदस्यों की संख्या सात से अधिक हो जाती है, तब तो नहीं, क्योंकि अधिकतम संख्या इसकी भारतीय कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार पचास और 2013 के अनुसार 200 है, तो ये तो सही है, इस दो कंपनी निजी कंपनी के दायरे में आ रही है। दूसरा है, उसकी दत्त पूंजी पचास लाख रुपए से अधिक हो जाती है, ये भी निजी कंपनी की विशेषता ही है। सी है, इसके संचालक निर्दिष्ट समय अवधि में योग्यता अंश ग्रहण करने में असफल हो जाते हैं, तब भी रहेगी निजी कंपनी के ही दायरे में। और अगला ऑप्शन है डी, उसकी दत्त पूंजी का 25% से अधिक भाग किसी एक निगमित संस्था द्वारा अधिग्रहण कर लिया जाता है, तो राइट आंसर इसका डी होगा। ऐसी स्थिति में इसे सार्वजनिक कंपनी मान लिया जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, जब एक कंपनी के कम से कम इक्यावन परसेंट अंश सरकार के पास हो तो वह कहलाती है निवेश कंपनी, सरकारी कंपनी, सार्वजनिक कंपनी या फिर लोक कंपनी। तो ऐसी कंपनी जो कहलाएगी फिर जब सरकार के अंडर में इक्यानवे परसेंट, इक्यावन percent, fifty one percent share हो गए हैं तो वो सरकारी कंपनी के दायरे में आ जाएगी। राज्य सरकार या केंद्र सरकार दोनों की यहाँ पर बात हो सकती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, नियंत्रण का अंतिम चरण है निष्पादन का मापन, निष्पादन के मापदंड निर्धारित करना, सुधारात्मक कार्रवाई करना या निष्पादन की मापदंड से तुलना करना। राइट आंसर यहाँ पर है नियंत्रण का अंतिम चरण। नियंत्रण के लिए सुधारात्मक कार्रवाई करना आवश्यक होता है। राइट आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलना और अगला क्वेश्चन हमारे पास होगा, निम्नलिखित में कौन नियंत्रण कार्य का अंश नहीं है? नियंत्रण कार्य का अंश नहीं है कार्यों का आवंटन, मानकों की स्थापना, निष्पादन का मापन, सुधारात्मक कार्यवाही करना। ऊपर जो क्वेश्चन आया था सेम है उसी जैसा, लेकिन यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित में कौन नियंत्रण कार्य का अंश नहीं है? तो कार्यों का आवंटन, यहाँ पर राइट आंसर होगा कार्यों का आवंटन, बाकी सब हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य है या होता है दोषी व्यक्ति को सजा देना, यह सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करना कि निष्पादन नियोजना अनुसार हो, और सी है अनुशासन बनाए रखना, डी है अधीनस्थों का दायित्व निर्धारित करना। नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य, तो नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य जो है वो है बी, यह सुनिश्चित करना कि निष्पादन योजना अनुसार, नियोजन के अनुसार हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है कि नियंत्रण का विस्तार सिद्धांत बताता है कि नियंत्रण होना चाहिए। अब ये सीमित उद्देश्य के लिए होना चाहिए या सीमित समय के लिए होना चाहिए या निकटस्थ अधिकारी द्वारा अपने अधीनस्थों पर होना चाहिए या फिर अधीनस्थों की सीमित संख्या। तो राइट आंसर जो है, जो नियंत्रण का विस्तार सिद्धांत है जो वो, वो बताता है कि अधीनस्थों की जो संख्या है वो सीमित होनी चाहिए। और इसमें जो संख्या बताई गई है वो भी छः पर ही ज़्यादातर ध्यान इस पर दिया जाता है। तो राइट आंसर इसका जो होगा अधीनस्थों की सीमित संख्या। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा कथन गलत है? नियंत्रण एक प्रतिगामी प्रक्रिया है, नियंत्रण समन्वय से संबंधित है, नियंत्रण एक अग्रगामी प्रक्रिया है या क्रिया है, या नियंत्रण एवं नियोजन एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं। राइट आंसर यहाँ पर भी हमारे पास में यही होगा कि नियंत्रण एवं नियोजन जो है वो एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, यानी दोनों अलग अलग हैं ये और स्वतंत्र हैं। डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य होता है। अब नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य होता है कर्मचारियों में भय उत्पन्न करना, पूर्व निश्चित मानकों के अनुसार निष्पादन करना, अपराधियों को दंड देना या उत्तरदायित्व निर्धारित करना। क्वेश्चन रिपीट है लेकिन ऑप्शन थोड़े से चेंज इसके कर दिए गए हैं, क्वेश्चन रिपीट है। तो राइट आंसर जो है उसमें भी यही था, पूर्व निश्चित मानकों के अनुसार निष्पादन हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये देखना है। अगला क्वेश्चन है, जब निर्यात आयात से अधिक हो, जब निर्यात आयात से अधिक हो तो व्यापार संतुलन अनुकूल होता है, या व्यापार संतुलन प्रतिकूल होता है, या भुगतान संतुलन अनुकूल होता है, या फिर भुगतान संतुलन प्रतिकूल होता है। राइट आंसर है, ऐसा जब होता है तो व्यापार संतुलन जो है वो अनुकूल होता है देश के लिए। निर्यात ज़्यादा है और आयात कम है। बात वही है, यहाँ कहा गया है जब निर्यात आयात से अधिक है, यानी निर्यात का आधिक्य है, निर्यात अधिक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, आयात प्रक्रिया प्रारंभ होती है। अब आयात प्रक्रिया जो प्रारंभ होती है इंडेंट से होती है, मेट के प्रमाण पत्र से होती है, जहाजी आदेश से होती है या समुद्री बीमा से होती है। पिछले प्रेक्टिस सेट में भी क्वेश्चन ये आया था और ये था आयात निर्यात जो शुरुआत होती है वो इंडेंट से हो ही होती है, आयात हो या निर्यात हो दोनों के लिए यही आता है इंडेंट, और इंडेंट दोनों के प्रयोग में शब्द आता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है और वो क्वेश्चन दिख रहा है कि जहाजी आदेश निर्गत, जहाजी आदेशी निर्गमित किया जाता है, आदेशी आदेश होना चाहिए, जहाजी आदेश निर्गमित किया जाता है जहाजी कंपनी द्वारा, कस्टम अधिकारी द्वारा, निर्यातकर्ता द्वारा या भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। राइट आंसर जो जहाजी आदेश है या आदेश पत्र या आदेशी है तो वो जहाजी कंपनी के द्वारा ही निर्गत किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, जहाजी कंपनी द्वारा ही सही है। अगला क्वेश्चन है, विदेश व्यापार नीति या विदेशी व्यापार नीति 2015-20 की घोषणा की गई थी। अब इसकी घोषणा मार्च 2015 में की गई या अप्रैल 2015 में की गई या अगस्त 2015 में की गई या अक्टूबर 2014 में की गई थी। तो इसकी जो घोषणा की गई थी अप्रैल में की गई थी 2015 में। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें उदारीकरण का प्रयोग किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में उस नीति को क्या कहते हैं जिसके अंतर्गत हम उसी राष्ट्र से आयात करते हैं जो बदले में हमसे आयात करता है? बहुपक्षीय आयात, द्विपक्षीय आयात, काउंटर व्यापार या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो राइट राइट आंसर जो इसका होगा द्विपक्षीय व्यापार ये कहलाता है। जब एक दूसरे से जो हमसे खरीदता है हम उसी को माल देते हैं, या हम जिससे माल खरीदते हैं हम उसको देते हैं, यानी एक दूसरे से आयात निर्यात होता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भुगतान असंतुलन। भुगतान असंतुलन से क्या आशय है? निर्यात आयात से अधिक, आयात निर्यात से अधिक, निर्यात आयात दोनों बराबर, या फिर इनमें से कोई नहीं। यहाँ असंतुलन की बात चल रही है जिसको हम प्रतिकूल भी कह सकते हैं। तो राइट आंसर है आयात निर्यात से अधिक है। आयात जब अधिक है तो हमारे पास से, हमारे देश से भुगतान ज़्यादा जाएगा और निर्यात कम है तो भुगतान कम आएगा। तो राइट आंसर जो होगा वो बी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, व्यावसायिक संगठनों में पुरस्कार एवं दंड की तकनीकी का प्रयोग निम्नलिखित के लिए किया जाता है। गैर हाजिरी कम करने के लिए, उत्प्रेरण के लिए, प्रभावी नेतृत्व के लिए, श्रमिकों को पुरस्कृत करने के लिए। तो क्वेश्चन रिपीट है, मतलब क्वेश्चन इसमें रिपीट नहीं है, इसमें जो है नहीं आया है ये, आ, पीछे और प्रैक्टिस सेटों में ये क्वेश्चन आ चुका है। लेकिन मैंने आपको एक बात कई बार बताई कि जब क्वेश्चन कई कई बार आपके सामने से होकर गुजरेगा तो वो क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट पक्का हो जाएगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो होगा बी, उत्प्रेरण, प्रेरण के लिए, स्वयं से अभिप्रेरित होना, यानी खुद अपनी इच्छा अनुसार कार्य को करने के लिए। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से प्रेरणा प्रतिकर का कौन सा प्रत्यक्ष लाभ है? प्रेरणा प्रतिकर का कौन सा प्रत्यक्ष लाभ है? राइट आंसर पहले ऑप्शन देखें, श्रमिकों का आपसी सहयोग है, अनुपस्थिति में कमी है, उत्पादन में वृद्धि है, या बेहतर औद्योगिक संबंध। राइट आंसर यहाँ पर है उत्पादन में वृद्धि, क्योंकि जब प्रेरणा प्रतिकर की बात यहाँ पर आ रही है तो यहाँ उत्पादन में वृद्धि होगी। राइट आंसर आयोग ने जो माना था वो यही माना था। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न उद्देश्यों में कौन सा अभिप्रेरणा का उद्देश्य नहीं है? निम्न उद्देश्यों में कौन सा अभिप्रेरणा का उद्देश्य नहीं है? कर्मचारियों का स्वेच्छा से अधिक से अधिक कार्य करने के लिए अभिप्रेरित करना, ये तो है। कर्मचारियों को हतोत्साहित करना, हतोत्साहित प्रोत्साहित करना, कार्य ज़्यादा करें, हतोत्साहित करने से मतलब मनोबल को तोड़ना, यानी कि यही इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पूछा गया है निगेटिव, तो निगेटिव जो है इस क्वेश्चन की वो निगेटिविटी जो है वो कर्मचारियों का हतोत्साहित करना ही है। तो राइट आंसर यहाँ पर यही होगा, निगेटिव। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रबंधक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है? सबसे महत्वपूर्ण कार्य प्रबंधक का।
संप्रेषण, निर्देशन, पर्यवेक्षण या फिर निर्णय करना। तो इसका पास हमारे पास जो निर्णय करना जो है ये सबसे इम्पोर्टेंट कार्य है, इसका होना होना चाहिए, क्योंकि सबसे लास्ट कार्य यही होता है निर्णय लेना, निर्णय पर किसी भी निर्णय पर पहुंचना, जो कि एक मुश्किल कार्य भी होता है और एक महत्वपूर्ण कार्य भी इसका होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है और वो क्वेश्चन हमारे पास है, संप्रेषण के लिए निम्नलिखित कदम किस क्रम में उठाए जाते हैं। संप्रेषण के लिए निम्नलिखित कदम किस क्रम में उठाए जाते हैं। यहाँ पर एक कूटनीति यहाँ पर दी गई है। सबसे पहले समस्या के समाधान के विकास के लिए लोगों का सहयोग प्रदान करना, विचारों या निर्णयों का संप्रेषण करना, विचार या समस्या को स्पष्ट करना, संप्रेषण की प्रभावशीलता का मापन करना। ये क्वेश्चन किसी प्रेक्टिस सेट में एक आध बार और भी आ चुका है। तो इसका जो राइट आंसर हमारे पास में होगा वो हमें इसका क्रम देखना है कि वो किस क्रम पर होगा। सबसे पहले इसमें होता है, उसको हम क्रम कर लें। सबसे पहले समस्या स्पष्ट होनी चाहिए, नंबर एक। और जब समस्या स्पष्ट हो गई तो इस समस्या से निपटने के लिए, इसके समाधान के लिए लोगों का सहयोग प्राप्त करना होगा, ये दूसरे नंबर पर आएगी। और इसके बाद विचारों या निर्णयों का संप्रेषण होना चाहिए, तो ये तीसरे नंबर पर हो जाएगा। अब ये बचा संप्रेषण की प्रभावशीलता का मापन, ये हमारा होगा फोर्थ नंबर पर। अब इस तरह से हम देख लें कि सबसे पहला क्या है, और इस तरह से हमारे पास में जो पहले नंबर पर आ रहा है, नहीं, सबसे पहले फर्स्ट नंबर पर जो आ रहा है, फर्स्ट पे, फर्स्ट नंबर पे आ रहा है ये तीन, और बाकी किसी में फर्स्ट नहीं आ रहा है। दूसरे नंबर पर वन, तीसरे पर टू, चौथा अपनी जगह पर है। राइट आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ऊपर की ओर संप्रेषण में सम्मिलित नहीं है। ऊपर की ओर मीमो, सुझाव, शिकायत, प्रत्यक्ष विचार विमर्श। क्वेश्चन ये भी किसी सेट में आ चुका है। राइट आंसर यहाँ पर मीमो बताया गया था पहले भी, मीमो। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, क्योंकि हम नेगेटिव पूछा था, सही था। अगला क्वेश्चन है, घटिया वस्तुओं के लिए आय मांग की लोच है। घटिया वस्तुओं के लिए आय मांग की लोच है, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या फिर अनंत। तो राइट आंसर जो इसका होगा वो होगा ऋणात्मक।
क्योंकि इस तरह की जो मांग होगी वो होती है ऋणात्मक, यानी इनकी मांग आय की वृद्धि के साथ साथ बढ़ने के स्थान पर कम होती है। यानी जब किसी की मांग बढ़ती है, जब किसी व्यक्ति की आय बढ़ती है तो वो घटिया वस्तुओं को नहीं खरीदता है, फिर वो खरीदता अच्छी से अच्छी वस्तुओं को, इसलिए इनकी मांग में कमी आती है, यानी माइनस यानी ऋणात्मक हो जाती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, मांग की आड़ी लोच है। ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं। एक्स वस्तु की कीमत में आनुपातिक परिवर्तन, वाई वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन, अपॉन में था ये। बी है एक्स वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन और अपॉन में वाई वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन। तीसरा और सी ऑप्शन है एक्स वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन, वाई वस्तु की कीमत में आनुपातिक परिवर्तन। क्या है सब एक जैसे ही ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहे हैं, गलत है क्या हुआ ये? एक्स वस्तु की कीमत वाई वस्तु की मांग में आनुपातिक, तो यहाँ पर ऑप्शन ही सब गलत दे रखे हैं, एक ही ऑप्शन है वो जो कई बार यहाँ पर रिपीट हो रहा है। बस तीसरा सी ऑप्शन है जिसमें एक अलग दिखाई दे रहा है, एक्स वस्तु की मांग में आनुपातिक, एक्स वस्तु कीमत, ये है तो सही। राइट आंसर ऊपर जो भी ऑप्शन दे रखे हैं वो ऑप्शन ही क्योंकि सेम है, तो राइट आंसर जो यहाँ पर है वो हमारे पास सी राइट ऑप्शन इसका होगा। कीमत अपॉन में आता है वो कीमत सही है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, मांग की आय लोच होती है। मांग की आय जो है वो लोच होती है, कैसे? धनात्मक, ऋणात्मक, धनात्मक व ऋणात्मक दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। राइट आंसर यहाँ पर हमारे पास होगा राइट धनात्मक व ऋणात्मक दोनों दोनों हो सकती हैं, बिल्कुल सही है। राइट आंसर सी ही होगा, दोनों हो सकती हैं, लेकिन धनात्मक ऋणात्मक घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, लोच सही है, दोनों ही होंगे। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, उत्पत्ति के नियम के प्रकार हैं। उत्पत्ति के नियम के प्रकार हैं। अब वो नियम के जो प्रकार हैं वो क्या हैं? उत्पत्ति वृद्धि नियम, उत्पत्ति समता नियम, उत्पत्ति ह्रास नियम या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर ये सब उत्पत्ति के नियम के ही प्रकार हैं, ये सभी प्रकार की होती है, उपरोक्त सभी हैं ये।
संसाधनों का सर्वाधिक सीमा तक कुशल आवंटन प्राप्त किया जा सकता है। अल्पाधिकार में, एकाधिकार में, एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता में या पूर्ण प्रतियोगिता में। राइट आंसर है यहाँ पर कि जब पूर्ण प्रतियोगिता होती है, यानी प्रतियोगिता जब चरम पर होती है, तभी संसाधनों का सर्वाधिक सीमा तक कुशल आवंटन किया जाता है, प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? मिल ने किया था, हिक्स ने किया था, माल्थस ने किया था, एडम स्मिथ ने किया था। तो एडम स्मिथ ने यहाँ पर जो राइट आंसर जो है वो हमारे पास में सी है, माल्थस का ही नियम चलता है जनसंख्या में। इन्होंने जनसंख्या और भोजन के बारे में बताया था, ज्यामितीय और गणितीय के बारे में। तो अगला क्वेश्चन हमारे पास है, पूंजी निर्माण की प्रक्रिया निर्भर करती है राष्ट्रीय आय पर, व्ययों पर, विदेशी सहायता पर या फिर बचतों पर। तो राइट आंसर हमारे पास है, पूंजी निर्माण जो है की जो प्रक्रिया निर्भर करती है वो बचतों पर करती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में आता है और वो क्वेश्चन है, मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों तरफ संपूर्ण अर्थ विज्ञान चक्कर लगाता है। यह कथन किसका? बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है ये, बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है और सभी का पढ़ा हुआ भी होगा। और ये क्वेश्चन, ये जो, जो वाक्य पूरा कहा था, पूरा सेंटेंस जो कहा था, ये कहा था मार्शल ने। इन्होंने ही कहा था कि मुद्रा वह दूरी है जिसके चारों तरफ संपूर्ण अर्थ विज्ञान जो है वो चक्कर लगाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भारत में बैंकों का बैंक है। भारत में बैंकों का बैंक है, ये तो कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबको पता भी होगा कि भाई ये जो बैंक है आरबीआई है, भारतीय रिजर्व बैंक। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्न में से ऐसा कौन सा कार्य है जिसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नहीं करती? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नहीं करती है। नोट निर्गमन का कार्य है तो करती है, साख नियंत्रण है, विदेशी विनिमय कोष संरक्षण है या साख नियंत्रण है। तो राइट आंसर जो है वो साख निर्माण की बात है, नहीं करती है। निगेटिव पूछा है, क्वेश्चन जो पूछा है वो निगेटिव पूछा है, ठीक है, राइट आंसर यही है, साख निर्माण। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित में से कौन सा एक साख नियंत्रण का उपाय नहीं है? साख नियंत्रण, बैंक दर नीति, खुले बाजार की क्रियाएँ या साख जमा अनुपात या नकद कोष अनुपात। राइट आंसर यहाँ पर सी होगा, साख जमा अनुपात, साख जमा अनुपात।
इसमें गुणात्मक विधि, मात्रात्मक या संख्यात्मक विधि को अपना लिया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मुद्रा का कार्य नहीं है? वस्तु को वस्तु से बदलना, पहले तो यही यहाँ पर दिखाई दे रहा है, पहला ही है इसका, वस्तु से वस्तु को बदलना, ये मुद्रा का कार्य नहीं है, यही राइट आंसर होगा। नेगेटिव पूछा था, फिर भी आगे देख लें, मूल्य का संचय करना तो है, विनिमय का माध्यम है, स्थगित भुगतानों का आधार भी है, तो राइट आंसर सही है यही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, भारत में मुद्रा निर्गमन के लिए कौन अधिकृत है? तो भाई ये सभी को मालूम होगा, आरबीआई ही है, इसी को मुद्रा निर्गमन का अधिकार प्राप्त है भारत में। अगला क्वेश्चन हमारे पास, ब्याज दर का नियमन किया जाता है भारतीय स्टेट बैंक द्वारा, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा या फिर उपर्युक्त में कोई भी नहीं। राइट आंसर ये भी आरबीआई का ही कार्य है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, रुपए के अवमूल्यन से क्या आशय है? सिक्के के भार में कमी, घरे रुपए की घरेलू क्रय शक्ति में कमी, या रुपए की बाह्य क्रय शक्ति में कमी, या रुपए के अंकित मूल्य में कमी। तो जो रुपए की जो वैल्यू मानी जाती है प्रत्येक देश की, वो मानी जाती है रुपए की बाह्य क्रय शक्ति में कमी, जो विदेशों से जो खरीदी जाती थी उसके हिसाब से हमारे रुपए की जो वैल्यू है वो क्या है, इसके हिसाब से ही देखा जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, सेबी की स्थापना हुई और इसका प्रधान कार्यालय है, यानी दो बातें, इसकी स्थापना कब हुई है और इसका प्रधान कार्यालय कहाँ है। उन्नीस सौ बानवे दिल्ली, उन्नीस सौ अट्ठासी लखनऊ, उन्नीस सौ अट्ठासी मुंबई या उन्नीस सौ अट्ठानवे कोलकाता। तो राइट आंसर इसका है उन्नीस सौ अट्ठासी मुंबई। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, भारतीय ओवर द काउंटर एक्सचेंज की स्थापना भारत में हुई थी, किस रूप में हुई थी, यहाँ पर ये पूछा गया है। एक संयुक्त स्टॉक कंपनी के रूप में, एक निगम के रूप में, एक सोसाइटी के रूप में या एक विभागीय अंडरटेकिंग के रूप में। राइट आंसर इसका है एक संयुक्त स्टॉक कंपनी के रूप में इसका स्थापना हुई थी। इस अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन स्टॉक एक्सचेंज का कार्य नहीं है? स्टॉक एक्सचेंज का कार्य नहीं है। प्रतिभूतियों का मूल्यांकन, निवेशकों को संरक्षण देना, अधिक लाभ सुनिश्चित करना या बचतों को संगठित करना। क्वेश्चन पूछा गया है, निगेटिव नहीं है, तो राइट आंसर है अधिक लाभ सुनिश्चित करना।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, सेबी का पूरा स्वरूप है, सेबी का पूरा स्वरूप है। ऑप्शन में दे रखा है सिक्योरिटी, हम्म, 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 स्टेट्यूटरी, ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये तो किसी हालत में नहीं है, क्योंकि ऐसा सिक्योरिटी शब्द का यहाँ पर इसका यूज होता है। अब सिक्योरिटी शब्द इन दोनों में तो यूज है ही नहीं, ए में और डी में है ही नहीं। हालाँकि आप लोग समझ गए होंगे, सबको मालूम भी होगा, पढ़ा हुआ होगा सबको। कभी-कभी ऐसा होता है पढ़ा हुआ होता है लेकिन ध्यान में नहीं आता, तो वो अभी ध्यान में आ जाएगा। अब सिक्योरिटीज जो शब्द है वो दोनों में दे रखा है, बी और सी में। अब आगे की बात देखें, सिक्योरिटीज ई से एक्सचेंज भी होगा और एंड भी होगा, लेकिन यहाँ जो सही शब्द हमारे आ रहे हैं, वर्ड आ रहे हैं, वो एक्सचेंज आ रहे हैं। Securities exchange bank of India, bank of के लिए यहाँ पर किसी शब्द का प्रयोग नहीं है, इंडिया। तो राइट आंसर जो इसका है वो हमारे पास में exchange and of India board, यहाँ security and exchange board of India, right answer जो है वो सी होगा। अगर इसमें एंड का प्रयोग ना भी किया जाए तब भी ये राइट होगा, security exchange board of India, and का प्रयोग ना भी हो तब भी ये सही होगा। तो राइट आंसर जो वो सी है, देख लेना इसको, सी राइट आंसर होगा, security and exchange board of India, क्योंकि बी से बैंक नहीं बोर्ड शब्द आएगा, जो कि ठीक है, ओके है, सी है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित उदाहरण को हो जाता है कभी कभी कि अच्छे से मालूम है फिर भी वो कंफ्यूज कर हो जाता, तो सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, और निम्नलिखित उदाहरण को पढ़िए एवं उत्तर दीजिए। स्कंद विपणी अर्थव्यवस्था का दबाव मापी यंत्र है, यह कथन है। स्कंद स्टॉक विपणी जो मार्केट से ही यहाँ मतलब आता है। अब ये बात जो है किससे संबंधित है वो हमें देखनी है, मार्शल, रॉबिन्स, बिस्मार्क या जे आर डी टाटा। तो राइट आंसर जो इसका है वो होगा मार्शल। प्रोफेसर मार्शल के अनुसार ये बात कही हुई है, ये कथन कहा हुआ है प्रोफेसर मार्शल के अनुसार। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, सेबी के चेयरमैन की नियुक्ति की जाती है। ये क्वेश्चन भी बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है।
कि सेबी का जो चेयरमैन होता है उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? केंद्रीय सरकार द्वारा, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, संसद द्वारा या राज्य सरकार के द्वारा। तो इसकी जो नियुक्ति की जाती है चेयरमैन की, वो की जाती है केंद्रीय सरकार के द्वारा। राइट आंसर यही है। और अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत के वित्तीय क्षेत्रों में सुधार हेतु सुझाव प्रस्तुत किए? आबिद हुसैन समिति ने, भगवत समिति ने, या चेलैया समिति ने, या नरसिम्हन समिति ने? क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस समिति ने भारत के वित्तीय क्षेत्र में सुधार हेतु सुझाव प्रस्तुत किए थे? इसकी समिति, किस समिति ने किया इसको? नरसिम्हन समिति नाम पड़ा है, नरसिम्हन, नरसिम्हन समिति है, इसमें सदस्य नरसिम्हन समिति है। राइट आंसर नरसिम्हन ही होगा, नरसिम्हन समिति। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, भारत की हरित क्रांति में किसने एक उत्प्रेरक की भूमिका निभाई? भारत की हरित क्रांति में किसने एक उत्प्रेरक की भूमिका निभाई? तो स्वामीनाथन नाम इसमें आता है, M S M Swaminathan, B Kurien, B V Rao, Venkateshwara Rao. Right answer M M Swaminathan right answer होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है और लास्ट क्वेश्चन है इस prectice set का, निर्धनता का दुष्चक्र, निर्धनता का दुष्चक्र बचत की मांग एवं पूर्ति दोनों को प्रभावित करता है, इस विचार का आरंभ हुआ। ये किसने इसको शुरू किया? इस नियम को फिशर्स ने शुरू किया या एडम स्मिथ ने किया या आर नर्क्स ने किया या फिर मार्शल ने इसकी शुरुआत की? तो राइट आंसर यहाँ पर है आर नर्क्स ने इसकी शुरुआत की थी। इन्होंने इसका पूरा नियम दिया था, पूरा सिद्धांत इसका दिया था, यही वाक्य इन्हीं का है। तो इस तरह से पूरे prectice set के पूरे क्वेश्चन यहाँ पर हो चुके हैं, न्यूमेरिकल को छोड़ करके। एक आध कोई क्वेश्चन कंफ्यूज था जिसको देखेंगे, ढूंढेंगे और करेंगे उसका भी समाधान।